नमस्कार, उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय आपका हार्दिक अभिनंदन करता है। मैं नीता देवलिया, मेरे साथ मेरी सहयोगी पूजा पलड़िया हैं। तो आइए योगाभ्यास से पूर्व इसके कुछ नियमों की चर्चा करते हैं जिनका आपको पालन करना है। योगाभ्यास सुबह खाली पेट ही किया जाए या आप चाहें तो शाम के समय भी इसका अभ्यास कर सकते हैं, परंतु सुबह का समय उत्तम रहेगा। योगाभ्यास के दौरान आपके वस्त्र ढीले व सुविधाजनक रहे। योगाभ्यास स्वच्छ व खुले वातावरण में किया जाए। अभ्यास के तुरंत बाद आपको भोजन नहीं करना है, तुरंत बाद स्नान नहीं करना है, कम से कम आधे घंटे का समय आपको देना है। इन सामान्य नियमों का पालन करते हुए ही आप योगाभ्यास करें। तो आइए आज की योग की कक्षा में किए जाने वाले आसनों की चर्चा करें। आज के योग की कक्षा में बैठकर किए जाने वाले ध्यानात्मक आसनों की सीरीज है, जिसमें हमने चार आसनों का अभ्यास लिया है। आसनों का क्रम है सुखासन, स्वस्तिकासन, पद्मासन व सिद्धासन। ये चारों आसन आप बैठकर ध्यानात्मक आसन की सीरीज के लिए करते हैं। इसमें ध्यान किया जाता है व प्राणायाम का अभ्यास भी आप कर सकते हैं। यदि आसन करने में आपको समस्या होती है, जो सबसे पहला आसन सुखासन है, सबसे सरल आसन भी इसे कहा जाता है। इसमें बैठने में यदि आपकी समस्या है तो हो सकता है कि आगे के आसनों को आप ना कर पाएँ या फिर करने में कठिनाई हो, तो आपको इससे पहले अभ्यास करने से पूर्व कुछ सूक्ष्म अभ्यास करने हैं ताकि आपका शरीर, आपके पैर थोड़ा लचीले बन सकें व इन आसनों का अभ्यास आप आसानी से कर सकें। योगासनों के क्रम में सबसे पहले बैठकर किए जाने वाले आसन करेंगे। बैठकर किए जाने की स्थिति आपकी दंडासन की स्थिति में, दोनों पैर सामने फैले हुए, हाथ आपके बगल में। योग कक्षा प्रारंभ करने से पहले किसी भी ध्यानात्मक आसन में आकर बैठें। ध्यानात्मक आसन कोई भी एक जिसमें आप ध्यान की अवस्था में आएंगे। कमर गर्दन आपकी सीधी रहेगी। दोनों हाथ प्रणाम मुद्रा में धीरे से इन्हें गोद पर रखेंगे। आंखें आपकी सहजता के साथ बंद रहेंगी। लंबी गहरी श्वास लें, सकारात्मक ऊर्जा को ग्रहण करें। शारीरिक और मानसिक नकारात्मक ऊर्जा को खुद से दूर करते हुए लंबी गहरी श्वास लेंगे। ओंकार के उच्चारण के लिए तैयार रहें। श्वास छोड़ते हुए लंबा व गहरा ओंकार का उच्चारण प्रारंभ करेंगे।
ओमकार की ऊर्जा को मस्तिष्क प्रदेश में महसूस करें। इस ऊर्जा को श्वास भरते हुए पूरे शरीर में महसूस करें। धीरे से दोनों हथेलियों के प्रति सजग बने। हाथों को खोलते हुए हथेलियों को आपस में रगड़ें। तेजी के साथ रगड़ते हुए हथेलियां गर्म करें और धीरे से अपनी आंखों पर लगाएं। चेहरे पर लगाते हुए धीरे से आंखें खोलते हुए हथेलियां नीचे हटाते हुए पुनः आसन रिलीज करेंगे। दोनों पैरों को धीरे से सामने फैलाते हुए यहीं से रिलैक्सेशन की अवस्था में आएंगे। दोनों पैरों में कंधों के बराबर दूरी, पैरों को ढीला छोड़ दें। दोनों हाथ कमर के पीछे, कमर बिल्कुल ढीली, गर्दन ढीली और आंखें सहजता के साथ बंद करें। अगले ध्यानात्मक आसनों के लिए खुद को तैयार करें। आज का जो सबसे पहला आसन है सुखासन। सुखासन के अभ्यास के लिए शारीरिक और मानसिक रूप से खुद को तैयार करें। धीरे से रिलैक्सेशन की अवस्था में वापस आते हुए पोजीशन लेंगे। आंखें खोलते हुए दोनों पैरों को आपस में मिलाएं। दंडासन की स्थिति में हाथ आपके दोनों साइड में, कमर गर्दन सीधी रहे। सुखासन के लिए दाएं हथेली से बाएं पैर के पंजे को पकड़ें और दाएं जंघा के नीचे रखें। यही बाएं हाथ से दाएं पैर के अंगूठे को पकड़कर बाईं जंघा के नीचे रखें। दोनों पैर क्रॉस में, दोनों जंघाओं के नीचे और हाथ चिन्ह मुद्रा में दोनों घुटनों के ऊपर। ध्यान रहे आपकी कमर गर्दन सीधी रहे। सुखासन का अभ्यास आंखें सहजता के साथ बंद। सुखासन को मुक्तासन भी कहा जाता है। इसी आसन में ध्यान का अभ्यास करते हैं, प्राणायाम का अभ्यास करते हैं। पुनः लंबी गहरी श्वास भरेंगे। श्वास छोड़ते हुए धीरे से अपनी आंखें खोलें। आसन रिलीज करेंगे। हाथों को सामान्य स्थिति में लेकर आएं और एक एक पैर को सीधा करते हुए पुनः दंडासन की स्थिति में आएंगे। यहीं से रिलैक्सेशन की अवस्था में दोनों पैरों में कंधों के बराबर दूरी, पंजे बाहर की ओर ढीले और दोनों हाथ कमर के पीछे। दंडासन में रिलैक्सेशन की स्थिति और आंखें सहजता के साथ बंद। पुनः लंबी गहरी श्वास प्रश्वास, श्वास के प्रति पूरी सजगता रखें। योग अभ्यास के प्रभावों को महसूस करें।
सुखासन के लाभ जान लें। आइए सुखासन करने से क्या-क्या लाभ मिलता है। यह ध्यानात्मक आसनों में सबसे सरल स्थिति है। यदि किसी का शरीर कड़ा हो, पैर लचीले ना हो, तो यह अभ्यास करना चाहिए। अर्थराइटिस के अगर कोई व्यक्ति हैं, इस आसन में नहीं बैठ सकते हैं, तो इससे पहले उन्हें सूक्ष्म अभ्यास करने चाहिए जोड़ों को लचीला बनाने के लिए। फिर इस आसन में अभ्यास कर सकते हैं। अपने आप को तैयार करें अगला अभ्यास स्वस्तिकासन के लिए। पुनः धीरे से आंखें खोलते हुए, दोनों पैरों को आपस में मिलाते हुए, दोनों हाथ आपके बगल में। अगले अभ्यास के लिए तैयार हो जाएं। स्वस्तिकासन। दाएं हाथ से बाएं पैर के अंगूठे को पकड़कर दाईं जंघा और पिंडली के बीच में आपको इस प्रकार रखें कि वे घुटने के सीधे पीछे आ सके। यहीं अपनी बाईं हथेली से दाएं पैर को पकड़कर बाईं जंघा के नीचे रखें। उसे इस प्रकार से आपको पकड़कर खींचना है कि आपका दायां पैर भी बाईं पिंडली और जंघा के बीच में घुटने के ठीक पीछे की स्थिति में आए। इस आसन में आप देख सकते हैं आपके पैरों की स्थिति स्वस्तिक के समान रहती है, स्वस्तिक की आकृति के समान। ध्यानात्मक आसन में आपकी हथेलियां चिन्ह मुद्रा में रहेंगी। ध्यान रहे कमर गर्दन सीधी हो और आंखें सहजता के साथ बंद करें। पुनः लंबी गहरी श्वास भरते हुए इस आसन की स्थिति को महसूस करें। श्वास छोड़ते हुए अपनी पूरी नकारात्मकता खुद से दूर करें और यहीं से आसन रिलीज करेंगे। सबसे पहले धीरे से अपनी आंखें खोलें, धीरे से हथेलियां सामान्य अवस्था में, दाएं पैर को सामने की ओर लेकर आएं, बाएं पैर को धीरे से सामने लेकर आएं। पुनः स्वस्तिकासन के अभ्यास के बाद दंडासन में रिलैक्स करेंगे। दोनों पैरों में कंधों के बराबर दूरी रखें, पैरों को बिल्कुल ढीला छोड़ दें। दोनों हाथ कमर के पीछे इस प्रकार रखें कि आपकी कमर बिल्कुल रिलैक्स हो जाए। आंखें सहजता के साथ बंद, गर्दन बिल्कुल ढीली। आप चाहें दाएं या बाएं किसी एक तरफ रख सकते हैं। पूरा शरीर बिल्कुल ढीला छोड़ दें रिलैक्सेशन के दौरान। पूरी सजगता श्वास प्रश्वास के प्रति।
आसन के प्रभावों को महसूस करें और साथ ही साथ स्वस्तिकासन करने के बाद इसके लाभों को जानें। यह आसन प्रजनन हार्मोन को नियंत्रित करता है, श्वेत प्रदर में लाभदायी होता है। प्राणायाम एवं ध्यान के लिए यह बहुत ही उपयोगी आसन है। इस आसन को करने से पहले आप ये भी ध्यान में रखें कि इसकी क्या-क्या सावधानियां हैं, किस व्यक्तियों को विशेष रूप से सावधान रहना है। साइटिका और लोअर बैक पेन की समस्या में किसी योग शिक्षक के परामर्श में ही यह अभ्यास करना चाहिए। इसी के साथ साथ अगला ध्यानात्मक आसन पद्मासन का अभ्यास करेंगे, जिसे लोटस पोज भी बोला जाता है। तो आइए अपने आप को शारीरिक और मानसिक रूप से अगले अभ्यास के लिए तैयार करें। धीरे से आंखें खोलते हुए दोनों पैरों को आपस में मिलाएं, हाथों को जंघाओं के पास रखेंगे, कमर गर्दन सीधी रहे और यहीं से बाएं हाथ से दाएं पैर का अंगूठा पकड़ें और बाईं जंघा के ऊपर रखें। दाएं हाथ से बाएं पैर के अंगूठे को पकड़कर दाईं जंघा के ऊपर रखेंगे। पद्मासन की स्थिति में आपके दोनों पैरों के पंजे दोनों जंघाओं के ऊपर रहते हैं। दोनों हाथों की स्थिति चिन्ह मुद्रा में। ध्यान रहे आपकी कमर गर्दन सीधी हो। आंखें सहजता के साथ बंद रखें। इस आसन में आपकी शारीरिक स्थिति कमल के समान, पद्म के समान पद्मासन की स्थिति में। इस आसन में पुनः लंबी गहरी श्वास भरें, पूर्ण रूप से सकारात्मक भाव के साथ श्वास छोड़ते हुए नकारात्मक ऊर्जा को खुद से बिल्कुल दूर करें। धीरे से आसन रिलीज करेंगे। पुनः अपनी आंखें खोलते हुए हाथों को सामान्य अवस्था में लेकर आएं। धीरे से दाएं हाथ से बाएं पैर को पकड़कर सीधा करें और बाएं हाथ से दाएं पैर को पकड़कर सीधा करें। रिलैक्सेशन की पोजीशन में आएंगे। दोनों पैरों में कंधों के बराबर दूरी, दोनों हाथ कमर के पीछे, कमर को बिल्कुल ढीला छोड़ें, पैरों को बिल्कुल ढीला छोड़ें, गर्दन बिल्कुल ढीली छोड़ते हुए आंखें सहजता के साथ बंद करें। पद्मासन के अभ्यास के प्रभावों को महसूस करें। श्वास प्रश्वास के प्रति पूर्ण रूप से सजग रहें।
पद्मासन करने के लाभों को जानें। शारीरिक व मानसिक स्थिरता प्रदान करता है। पद्मासन का अभ्यास तंत्रिका तंत्र को सक्रिय करता है। ध्यान के लिए सबसे उपयोगी आसन पद्मासन है। परंतु लाभ के साथ साथ कुछ सावधानियां भी हमें ध्यान में रखनी है। जिन्हें साइटिका, घुटने का दर्द है, वह यह आसन नहीं करना चाहिए। जोड़ों में दर्द की समस्या होने पर किसी योग्य या अनुभवी शिक्षक के निर्देशन में ही यह अभ्यास करना चाहिए। दंडासन की स्थिति में अब आप पूरी रूप से रिलैक्स हैं। यहीं से अगले अभ्यास के लिए सिद्धासन का अभ्यास अपने आप को तैयार करेंगे। धीरे से अपनी आंखें खोलें, दोनों पैरों को आपस में मिलाएं, हाथ सामान्य स्थिति में दोनों साइड में। अगला अभ्यास सिद्धासन के लिए तैयार रहें। धीरे से दाएं पैर को मोड़ते हुए मूलाधार के पास रखेंगे। दाएं पैर को मोड़ते हुए मूलाधार के पास इस प्रकार रखें कि आपके प्रजनन अंग पर इसका दबाव पड़े एड़ी का। और यहीं से दाएं हाथ से बाएं पैर को पकड़ते हुए दाईं एड़ी के ऊपर बाएं पैर की एड़ी को एक सीध में रखेंगे। ध्यान रहे दोनों एड़ियों का दबाव आपके मूलाधार क्षेत्र पर रहे। दोनों हाथों की स्थिति चिन्ह मुद्रा में आप रख सकते हैं। कमर गर्दन सीधी, आंखें सहजता के साथ बंद। सिद्धासन का अभ्यास बहुत ही लाभकारी होता है। ध्यानात्मक आसन में लंबी गहरी श्वास भरते हुए एकाग्रचित होकर प्रश्वास करें। शारीरिक और मानसिक रूप से बिल्कुल हल्का महसूस करें। वह धीरे से इस आसन को रिलीज करने के लिए अपनी आंखें खोलें। दोनों हाथों को सामान्य स्थिति में लेकर आएं। बाएं पैर को सीधा करें। सीधा करते हुए दाएं पैर को सीधा करें। दोनों पैर सामने फैलाते हुए पुनः दंडासन की स्थिति में आएं। दोनों पैरों में कंधों के बराबर दूरी, दोनों हाथ कमर के पीछे, पूरा शरीर बिल्कुल ढीला, आंखें सहजता के साथ बंद।
रिलैक्सेशन के दौरान श्वास प्रश्वास के प्रति पूर्ण रूप से सजग रहें। आसन के अभ्यास के बाद शारीरिक और मानसिक रूप से हो रहे प्रभावों को महसूस करें। प्रत्येक आसन के बाद आप कैसा महसूस कर रहे हैं, शारीरिक और मानसिक रूप से इसका अवलोकन करें। सिद्धासन करने के बाद इसके लाभों को जानें। यह अभ्यास प्रजनन हार्मोन को नियंत्रित करता है। आध्यात्मिक उन्नति में बहुत सहायक आसन होता है। इस आसन को करते हुए हमें कुछ सावधानियां भी रखनी हैं। जिन्हें साइटिका या निचली कमर के दर्द की समस्या है, वे किसी कुशल शिक्षक के निर्देशन में ही यह अभ्यास करें।